हेलो, नमस्कार। कोविड-19 के इस मुश्किल घड़ी में बच्चों, हम सभी लोग अपने घरों में रहकर कार्य करने के लिए थोड़ा मजबूर हैं, लेकिन मुंबई महानगर पालिका ने आपको घर बैठे ही पढ़ाने या यूँ कहें अध्ययन करने का एक मौका दिया है, जो कि हमारे महानगर पालिका के चैनल द्वारा आपको वीडियो के रूप में लेसन प्रसारित किया जाएगा और उस लेसन के जो विषय हैं वो आपके स्क्रीन पर दिखाई देंगे और उसके टॉपिक भी आपको स्क्रीन पर ही दिखाई देंगे। तो चलिए शुरू करेंगे हम आज का अपना लेसन। आज की कक्षा बच्चों, कक्षा दसवीं, और हमारा आज का विषय गणित। गणित में भाग पहला, जो कि बीजगणित अथवा अलजेब्रा से संबंधित घटकों पर आधारित होता है। इसके अंतर्गत हमारा आज का जो पाठ है वह है आपके पाठ्यपुस्तक से लेसन नंबर पहला, दो चरांकों वाले रेखीय समीकरण, जिसका भाग पहला आज हम देखेंगे। Lesson number one, linear equation in two variables part one, जिसके अंतर्गत आज हम दो चरांकों वाले रेखीय समीकरण का ग्राफ मेथड से कैसे हल निकाला जाता है वह देखेंगे। यानी रेखीय समीकरण का दो चरांकों वाले का हल आलेख विधि द्वारा कैसे ज्ञात करते हैं उस पर हमारी चर्चा होगी। और मैं हूं आपका वर्चुअल मार्गदर्शक अजयकुमार मौर्य, MCGM virtual classroom DADAR से। तो सबसे पहले हम जानेंगे समीकरण, क्योंकि कक्षा नौवीं में बच्चों हम लोग ने यह सब अच्छी तरह से जाना है। वहाँ भी दो चरांकों वाले रेखीय समीकरण थे, लेकिन वहाँ पर दो विधि अलग थी, उसे हमने सीखा और कक्षा दसवीं में दो अन्य विधि को हम समझने का प्रयास करेंगे। तो यह एक समीकरण है x plus three is equal to ten, दूसरा है y square plus three is equal to twenty eight और तीसरा है x upon six plus three equal to ten.
ध्यान से देखेंगे तो इसमें जो चरांक है x पहले में, उसकी घातांक एक है। दूसरे समीकरण में चरांक की घातांक दो है और तीसरे समीकरण में चरांक की घात एक ही है। तो इन तीनों से हमें क्या निष्कर्ष मिल रहा है यहाँ पर देखने पर? सबसे पहला कि चरांक तो एक है तीनों में, ओके, तो ये एक चरांक वाला समीकरण हुआ। लेकिन किस तरह का समीकरण हुआ ये? तो जब समीकरण में एक चरांक हो, जो कि ऊपर दिखाई दे रहा है, लेकिन उसकी घात एक ही हो, जो कि पहले और तीसरे उदाहरण में दिख रहा है, वह एक चरांक वाला रेखीय समीकरण होता है। तो रेखीय समीकरण के लिए घात एक होना जरूरी है और एक चरांक है तो एक चरांक वाला रेखीय समीकरण हुआ। इसका मतलब जो इक्वेशन टू है दूसरा, उसमें घात दो है, इसलिए वह रेखीय समीकरण नहीं है, वह वर्गीय समीकरण है एक चरांक वाले। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। दो चरांक वाले रेखीय समीकरण क्या होंगे फिर? एक चरांक वाले, जैसे आपने देख लिया कि चरांक एक है और घात एक है, तो एक चरांक वाला रेखीय समीकरण हो गया। तो दो चरांक वाले रेखीय समीकरण मतलब उस समीकरण में दो चरांक हो, दो variables, there are two variables in a equation having power one. जब समीकरण में दो चरांक हो और चरांक की घात एक ही हो तो वह दो चरांक वाला रेखीय समीकरण होता है। तो रेखीय समीकरण होने के लिए घात एक होना जरूरी है और दो चरांक है तो वह दो चरांकों वाला रेखीय समीकरण हो गया। जैसे कि three x plus y equal to six, दो चरांक है और दोनों की घात एक है। A plus six b equal to minus ten, दो चरांक है ए बी, दोनों की घात एक है। और two a minus four b equal to ten, दो चरांक है, दोनों की घात एक है। तो ये है दो चरांक वाले रेखीय समीकरण। और समीकरण के संबंधित चरांकों के मान को समीकरण का हल कहते हैं। अर्थात इस समीकरण में चरांक के कौन से मान रखे जाएं कि दोनों पक्ष बराबर हो जाएं, तो वही मान कहलाता है समीकरण का, वही हल कहलाता है।
तो दो चरांक वाले रेखीय समीकरण, दो चरांक वाले रेखीय समीकरण के असंख्य हल होते हैं कि हर प्रत्येक x के मान के लिए कोई न कोई y होगा या प्रत्येक y के मान के लिए कोई न कोई x होगा। ऐसे हम अनेक मान रखते जाएंगे x का तो अनेक मान निकलेगा y का भी, तो असंख्य हल हो सकते हैं। तो दो चरांकों वाले रेखीय समीकरण के हल को क्रमिक युग्म अर्थात पहले पहले चरांक का मान रखते हैं फिर दूसरे चरांक का। पहला मतलब क्रमिक, जैसे x y है तो x पहले y बाद में, ए बी है तो a पहले b बाद में, यानी अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में पहला चरांक का मान पहले दूसरे चरांक का मान बाद में रखा जाता है, बीच में कॉमा लगाकर उसे अलग किया जाता है, कोष्टक पे उसे बंद किया जाता है, तो उसे हम हल कहते हैं। उदाहरण, x प्लस वाई बराबर दस, x plus y equal to ten, two x minus y equal to two में x बराबर चार और y बराबर छः हो तो हल को उस तो हल को उसके क्रमिक युग्म में कैसे लिखेंगे? तो चार पहले लिखेंगे x, कॉमा लगाएंगे, फिर छः लिखेंगे। तो चार और छः अगर उसका हल है इन दोनों समीकरण का, तो चार और छः इस तरह कॉमा में ब्रैकेट लगाकर कोष्टक लगाकर लिखते हैं। युगपत समीकरण, अब चलते हैं युगपत समीकरण, साइमल्टेनियस इक्वेशन क्या है ये? तो ये दो चरांकों वाले दो रेखीय समीकरण को हम इस तरह हल करते हैं कि दोनों का हल सामान्य हो जाए, दोनों का एक ही हल आए, तो उस ऐसे समीकरण को युगपत समीकरण कहते हैं। यानी दो समीकरण का विचार करेंगे एक साथ। तो जब दो चरांकों वाले दो रेखीय समीकरणों का एक साथ विचार करके उनका सामान्य हल कॉमन सॉल्यूशन प्राप्त किया जाता है तो उन समीकरणों को युगपत समीकरण कहते हैं। जैसे x plus y equal to ten और x minus y equal to six, ये दो दो चरांकों वाले रेखीय समीकरण है। अगर प्रत्येक का हल निकाला जाए अलग अलग तो x y मिलाकर दस, ऐसे बहुत सारे हल मिलेंगे कि अगर x एक है, एक नौ, एक होगा तो y नौ होगा तो भी दस आ जाएगा। उसी प्रकार x दो है, y आठ है तो भी दस आएगा, x तीन है, y सात है तो भी दस, चार छः तो भी दस, पाँच पाँच तो भी दस, छः चार तो भी दस, सात तीन तो भी दस, आठ दो तो भी दस, ऐसे असंख्य हल मिलेंगे। प्रत्येक x के लिए एक नया y या प्रत्येक y के लिए एक नया x मिलेगा और असंख्य हल मिलेंगे x प्लस वाई बराबर दस के। चलिए x माइनस वाई बराबर छः दूसरे इक्वेशन को देखते हैं।
तो x और y का अंतर छः है, इसका मतलब अगर x एक हो y माइनस पाँच हो तो हल करेंगे तो छः आ जाएगा। तो माइनस चार रखेंगे तो भी छः आएगा, तीन माइनस तीन रखेंगे तो भी छः आएगा, चार माइनस माइनस दो रखेंगे तो भी छः आएगा, पाँच माइनस एक तो भी छः आएगा। ऐसे असंख्य हल प्राप्त होंगे। लेकिन उसमें एक हल ऐसा है बच्चों, आप देख रहे हैं रेड कलर में आठ दो, जो दोनों को संतुष्ट करता है, दोनों में वो इकलौता सामान्य हल दिखाई दे रहा है। इसी सामान्य हल को युगपत समीकरण का हल कहते हैं, जो कि आठ दो यहाँ पर है, अर्थात अंतर छः और योगफल दस, x प्लस वाई टेन जोड़ने पर दस, x minus y equal to six, अंतर छः आ रहा है, आठ और दो दोनों के लिए संतुष्ट हो रहा है। तो यही इन दो समीकरण का हल है। तो इन युगपत समीकरणों को, साइमल्टेनियस इक्वेशन को हल करने के कुछ पद्धतियां हैं। चार पद्धतियों का अध्ययन हमें करना है, जिसमें से दो पद्धतियां आपने नौवीं में सीखी, दो पद्धतियां हमें दसवीं में सीखनी है। पहला जो हमने अब तक सीखा है, एक चरांक का मान निरसन करना, एलिमिनेशन मेथड। दूसरा हमने जाना है एक चरांक का मान दूसरे चरांक के रूप में रखकर निरसन करना, सब्स्टिट्यूशन मेथड, जिस पर चर्चा हम आज नहीं करेंगे। तीसरा है आलेख पद्धति, ग्राफ मेथड, जिसकी चर्चा आज हमें करनी है। और चौथा है निश्चयक पद्धति, डिटर्मिनेंट्स, जिसकी चर्चा हम अपने अगले लेसन में करेंगे। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे आलेख पद्धति, ग्राफ मेथड। जैसा कि बच्चों नाम है, यहाँ पर हमें आलेख पेपर की ज़रूरत पड़ेगी। और ग्राफ पेपर क्या होता है आपने जाना है। ऐसा पेपर जिस पे आड़ी और तिरछी कई रेखाएं होती हैं, हर रेखाओं के बीच में एक एक मिलीमीटर का अंतर होता है, जिसमें 10-10 मिलीमीटर के बाद की जो रेखाएं होती हैं वह थोड़ी गाढ़ी होती है और 5-5 मिलीमीटर के बाद की जो रेखाएं होती हैं वह थोड़ी सी हल्की होती हैं। तो जो मोटी मोटी रेखाएं हैं वो एक एक सेंटीमीटर के अंतर पर हैं, उनके बीच में 10 पतली रेखाएं हैं जो एक एक मिलीमीटर के अंतर पर होती हैं। ग्राफ पेपर की रचना इसी तरह से होती है। और जब ग्राफ बनाते हैं तो उसमें एक आड़ी संख्या रेखा जिसे हम एक्स अक्ष कहते हैं और एक खड़ी संख्या रेखा जिसे हम वाई अक्ष कहते हैं, वह हमेशा बनाया जाता है। चूँकि आलेख पेपर पर आलेख अक्ष खींचने पे उसके चार हिस्से बन जाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये दोनों अक्ष जहाँ पर मिलते हैं उसे हम मूल बिंदु कहते हैं, आरंभ बिंदु कहते हैं, ओरिजिन कहते हैं, जिसे हम ओ बिंदु या ज़ीरो निर्देशांक से दर्शाते हैं। और आलेख बनाते समय पैमाना हम लिखते हैं और जो पैमाना हम वहाँ लिख कर रखेंगे वही यहाँ पर लिखेंगे कि दोनों अक्षों पर हमने हर एक एक सेंटीमीटर या एक एक अंतर पर क्या लिया, तो एक सेंटीमीटर पर हमने क्या लिया। चलिए x प्लस वाई बराबर चार समीकरण का आलेख कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, x के कुछ मानों के लिए y का मान ज्ञात करना होगा और उसे निर्देशित करना होगा इस तरह सारणी बनाकर। सारणी कैसे बनाएंगे? पहले x फिर y और नीचे दोनों को मिलाकर वो बिंदु x y इस तरह लिखेंगे। उदाहरण के तौर पर अगर यह समीकरण है x प्लस वाई बराबर चार, जिसमें y बराबर हो गया चार माइनस एक्स, समीकरण को हमने थोड़ा सा चेंज किया। क्यों किया? ताकि x का कोई भी मान रखें तो y का मान तुरंत मिल जाए। उदाहरण के तौर पर अगर x ज़ीरो है इस समीकरण में तो y कितना हो जाएगा? x ज़ीरो हो गया तो y चार आ जाएगा। तो x ज़ीरो रखा इसलिए ऊपर हमने सारणी में ज़ीरो पहले भर दिया x का मान। अब y का मान कितना आएगा? तो y बराबर चार ऋण ज़ीरो अर्थात y बराबर चार। तो ये y बराबर चार कहाँ लिखेंगे? सारणी में y के सामने। तो ये हो गया जीरो चार, सारणी में देख रहे हैं ना, हमने x के सामने ज़ीरो y के सामने चार लिख दिया, क्योंकि हमने देखा जब x ज़ीरो होगा तो y चार होगा। अब ये x y ज़ीरो चार हो गया बिंदु, तो उसको हम साथ में लिखेंगे x और y, इसको मिलाकर हम बिंदु x y लिखेंगे। तो ज़ीरो और चार को हमने ज़ीरो चार इस तरह से लिख दिया। तो हमने x ज़ीरो रखा, y का मान ज्ञात किया। इसी तरह तीन भिन्न भिन्न बिंदु को रखकर हम दूसरा बिंदु यानी x का मान के लिए y ज्ञात करेंगे या y रखकर x ज्ञात करेंगे। तो उदाहरण के तौर पर अगर x एक रखा तो बताइए y कितना होगा? तो समीकरण है y बराबर x चार ऋण x। x अगर एक रखा तो चार ऋण एक मतलब y कितना आ जाएगा? तीन। तो y तीन आ जाएगा। तो बिंदु क्या बन जाएंगे? एक तीन। तो ये हमने मौखिक कर लिया, आप स्वयं यहाँ समीकरण में हल करेंगे। और एक उदाहरण लेता हूँ मैं, अगर x बराबर माइनस दो ले लिया, चलो हमने ऋण ले लिया, तो समीकरण में x की जगह पर माइनस टू रखेंगे तो x माइनस दो लिया, इसलिए हमने पहले सारणी में माइनस दो भर दिया। अब y की खोज करेंगे इस समीकरण द्वारा, तो हो जाएगा y बराबर चार धन दो बराबर छः। तो यह हो गया y बराबर छः, सारणी में भर दिया हमने। तो बिंदु क्या बना? बिंदु बना सारणी में माइनस टू सिक्स। तो ये तीन बिंदु हमें मिल गए, हमने तीन लिया, असंख्य हो सकते हैं लेकिन हम तीन ही लेंगे अभी फ़िलहाल। और इन तीन बिंदुओं को आलेख कागज़ पर दर्शाएंगे। आलेख कागज़ पर दर्शाने के लिए हमें x और y अक्ष बनाने होंगे और x x डैश डैश का मतलब हुआ वह ऋणात्मक हिस्सा है, ऋणात्मक भाग, y धनात्मक हिस्सा, y डैश ऋणात्मक ओर जो है यानी नीचे की ओर, उस पर हम निर्देशांक लगा देंगे। ज़ीरो से हर एक सेंटीमीटर एक एक का अंतर लेंगे तो एक दो तीन चार पाँच, यह x का धनात्मक पॉजिटिव साइड हो गया। ठीक उसी तरह लेफ्ट साइड जाएंगे तो वह निगेटिव साइड ऋणात्मक ओर हो गया, minus one minus two minus three minus four. तो कितना बनाएं, कितना अंक लिखें संख्या पर, तो हम देखेंगे जो बिंदु हमें मिले हैं सारणी में अधिकतम कितना है, अधिकतम है छः, y छः धनात्मक है, यानी हमारे संख्या रेखा पर y छः तो वहाँ पर निर्देशित होने चाहिए। इतनी बड़ी संख्या रेखा हमें बनानी होगी। तो एक दो तीन चार पाँच और छः हमने बना लिया क्योंकि हमें उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आलेख बनाते समय दिए गए बिंदुओं के निर्देशांक को ध्यान से देखेंगे और उतना निर्देशांक हम संख्या रेखा पर लगाएंगे। ऋणात्मक ओर है, ऋणात्मक में minus one minus two, minus two सबसे बड़ा है इसमें, तो minus two minus three minus four. पैमाना क्या लिया हमने, दोनों अक्षों पर हर सेंटीमीटर को एक इकाई लिया, हर एक लाइन एक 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 लिया है, इसलिए एक सेंटीमीटर बराबर एक इकाई। चलिए अब जो बिंदु हमारे पास है, पहला ज़ीरो चार, तो x ज़ीरो और y चार, अर्थात वह y अक्ष पर चार कहाँ है वह हमें निशान लगाना होगा। तो ज़ीरो चार पहले खोजेंगे कहाँ है, तो यह रहा ज़ीरो चार। ज़ीरो है मतलब x निर्देशांक ज़ीरो है इसलिए वह y अक्ष पर होगा, तो ज़ीरो चार y चार है। दूसरा बिंदु है एक तीन, सारणी में देखेंगे ना एक तीन, तो इस टेबल के अनुसार एक कहाँ है तो x एक y ऊपर तीन, तो एक और तीन को मिलाकर निर्देशांक बन गया एक तीन।
तीसरा बिंदु सारणी में है minus two six. Minus two मतलब एक्स का माइनस टू और लेफ्ट में और सिक्स वाई का ऊपर की ओर धनात्मक, तो ये माइनस टू सिक्स तीसरा बिंदु मिल गया हमें। अगर ये परफेक्ट सही बन गया है, समीकरण हमारा सही हमने हल किया है, तो इसको जोड़ेंगे तो एक सीधी सरल रेखा बननी चाहिए या तीनों बिंदु एक रेखीय होने चाहिए। तो ये बन गई समीकरण x plus y equal to four का एक रेखा ग्राफ द्वारा। नाम लिख दें हम x plus y equal to four, इस संख्या का नाम, सॉरी संख्या, इस रेखा का नाम समीकरण के नाम से ही होता है। तो हमने एक संख्या रेखा आलेख पद्धति का उपयोग करके एक समीकरण का रेखा खींचा तीन बिंदु लेकर। अब मुझे बताओ बच्चों, अगर एक बिंदु भी गलत हो गया तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि वह सरल रेखा या एक रेखी नहीं हो पाएंगे। लेकिन कौन सा सही है कौन सा गलत है ये क्लियर नहीं होगा। पहला सरक गया तो भी संख्या टेढ़ी रेखा सीधी नहीं हो पाएगी, बीच वाला बिंदु सरक गया तो भी, और नीचे का बिंदु सरक गया तो भी। तो तीन बिंदु लेने पर यह रिस्क हो सकता है कि कौन सा गलत है यह हमें समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं, हम चार बिंदुओं के निर्देशांक का प्रयोग करते हैं। चार में से एक भी गलत हुआ तो तीन अगर सही है तो एक, एक रेखीय वो बिंदु हो सकते हैं, यानी एक रेखा हम खींच सकते हैं। और चौथी बिंदु जो अलग है वह गलत है तो उसको हम चेक करके सुधार सकते हैं। तो चार बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात करते समय किसी एक बिंदु का निर्देशांक गलत होने पर भी अन्य तीन बिंदु एक ही रेखा पर होंगे, इससे गलती का तुरंत पता चल जाएगा। अतः चार बिंदुओं के निर्देशांक निश्चित करके हम सारणी बनाते हैं और वही हमारे लिए हितकर होगा, नहीं तो तीन बिंदु में गलतियां होने की संभावना बढ़ जाती है। तो ये टू माइनस टू सिक्स जो हमने इसके पहले देखे, उसके अलावा एक और लेंगे, एक्स तीन तो वाई एक आएगा। अब ये चार बिंदु होंगे, तो अब इसमें से एक बिंदु भी गलत हुआ तो भी तीन बिंदु तो उसी रेखा पर स्थित होंगे x plus y equal to four पर।
अब दो चरांकों वाले रेखीय समीकरण का आलेख खींचने के लिए निम्नलिखित सोपानों पर ध्यान दें। तो हमने एक रेखा खींच लिया एक समीकरण द्वारा। ठीक इसी प्रकार जब दो चरांकों वाले दो रेखीय समीकरण को हल करना है तो हमें संख्या का उपयोग करते हुए, आलेख का उपयोग करते हुए इसी तरह समीकरण के रेखा खींचने होंगे। दो समीकरण है तो दो रेखा खींचेंगे उसी आलेख पर, एक ही आलेख पर दोनों। उसके कुछ स्टेप्स हैं, उसको ध्यान देंगे। पहला, दिए गए समीकरण के लिए कम से कम चार क्रमिक युग्म बिंदुओं की निर्देशांक ज्ञात कीजिए। मैंने बताया ना, चार पॉइंट ज्ञात करेंगे सारणी द्वारा टेबल बनाकर हर समीकरण के लिए। उसके बाद क्या करेंगे, आलेख कागज पर x और y अक्ष निश्चित करके उस पर बिंदु प्रस्थापित करेंगे। तो कैसे प्रस्तावित करेंगे, समीकरण का हल के लिए जो हमने टेबल बनाया था उस टेबल की संख्या को ध्यान से देखेंगे। जो अधिकतम संख्या होगी कम से कम वह संख्या हमारे आलेख पेपर पर अक्ष पर जरूर दिखाई दे। उसके बाद है सभी बिंदुओं से होकर जाने वाली एक रेखा खींचेंगे। जैसे ही हम एक्स वाई बिंदु निश्चित कर लेंगे, सभी बिंदुओं को आलेख पर लगा लेंगे और उसको मिला देंगे। तो हम उदाहरण द्वारा उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो दिए गए युग्मक समीकरण को आलेख विधि द्वारा हल कीजिए। Solve the following time simultaneous equation graphically. Equation है two x minus four, two x minus y equal to four and two x plus y equal to four. तो ये दो इक्वेशन आपको दिखाई दे रहे हैं, इन्हें हमें हल करना है, इनका हल लेकिन आलेख विधि द्वारा। सबसे पहले क्या करेंगे, draw table for two x minus y equal to four, अर्थात पहले समीकरण का हम एक टेबल सारणी बनाएंगे। तो सारणी कैसे बनाना है, तो समीकरण लिखेंगे, उसके नीचे सारणी इस तरह बनाएंगे, एक्स वाई और नीचे एक्स वाई बिंदु, और उसके सामने चार कम से कम बॉक्स बनाएंगे, अर्थात चार निर्देशांक के लिए बिंदु हम ज्ञात करेंगे। अब सबसे पहले क्या करेंगे, x का मान zero, let's take x equal to one zero in the given equation. समीकरण जो है टू एक्स माइनस वाई बराबर फोर में x को ज़ीरो रखते हैं। ध्यान से देखो, x को ज़ीरो रखते ही y बराबर माइनस चार हो जाएगा। तो x अगर ज़ीरो है तो हल करके देखते हैं, तो हमें मिलेगा ज़ीरो माइनस वाई बराबर चार, अर्थात y equal to minus four. तो y का मान कितना आ गया? माइनस चार। सारणी में हम लिख देंगे y के स्थान पर माइनस चार। तो जब x ज़ीरो तो y माइनस चार और बिंदु का निर्देशांक क्या हो जाएगा? ज़ीरो माइनस फोर, है ना? X ज़ीरो रखा तो। Now take y equal to zero. अब y को ज़ीरो रख के देखते हैं क्या मिलता है उसी समीकरण में। जब y ज़ीरो तो y ज़ीरो हो गया तो इक्वेशन क्या बन जाएगा? Two x minus zero equal to four हो गया, two x equal to four, x equal to two. चार से दो कट गया, दो से चार कट गया, बचा दो। तो x का मान दो आ गया। जब y ज़ीरो था तो सारणी में हमने वो भी लिख दिया और उस बिंदु का निर्देशांक हो गया टू ज़ीरो। इसी तरह तीसरा बिंदु जब x बराबर एक रखते हैं तो x एक रखने पर समीकरण क्या बन जाएगा? Two minus y equal to four. तो x एक है, therefore minus y equal to four minus two और y equal to minus two. तो x जब एक है तो y कितना है? माइनस टू। तो इस बिंदु बन गया वन माइनस टू। अब चौथा बिंदु लेते हैं, y चार लेकर देखते हैं, y इक्वल टू फोर। हम कुछ इस तरह से बिंदु लें कि जो बिंदु है, मान है, वो बड़ी संख्या में आठ नौ दस ना आए, ताकि हम आलेख पर फिर वो आलेख पे खींचना, वहाँ बिंदु का निर्देशांक दस का निर्देशांक बनाना, यानी उतनी वहाँ पर संख्या हम कागज़ पर अगर नहीं ले पाए तो आलेख नहीं बन पाएगा। तो y इक्वल टू फोर लिया हमने, तो two x minus four equal to four, two x equal to eight और x इक्वल टू फोर आ गया। तो y फोर है तो x भी फोर आ गया, तो बिंदु बन गया चार चार फोर फोर। तो अधिकतम निर्देशांक चार ही दिख रहा है, चार माइनस चार, और हम आलेख पेपर पर ये आसानी से बना सकते हैं। तो अभी हमने जो ज्ञात किया वो सारणी देखते हैं। हमने यही सारणी ज्ञात किया, तो हमें zero minus four, two zero, one minus two, four four मिला। अब क्या करेंगे, सीधे आलेख पेपर पर इसको बना लेंगे। ये एक रेखा का हमने सारणी बनाया है, एक रेखा हम बना लेते हैं।
एक्स अक्ष वाई अक्ष खींचेंगे, पैमाना एक सेंटीमीटर बराबर एक इकाई लेंगे, तो एक दो तीन चार, एक्स अक्ष धनात्मक छः तक आया, यहाँ minus one minus two minus three minus four, तो चार ही बड़ी संख्या है, हमने यहाँ पर बना लिया। चूँकि ये हमें दोनों संख्या रेखा की सारणी बनाकर और दोनों समीकरण की सारणी बनानी चाहिए थी, ताकि वहाँ पर जो अधिकतम या बड़ी संख्या है वह पता चल जाए, तो इस आलेख पर हम उसको अंकित कर सकें। चलिए कोई बात नहीं, हम इसको ट्राई करते हैं पहले। तो माइनस थ्री माइनस फोर हो गया। अब पहला काम पैमाना, स्केल लिखना ज़रूरी है कि हम हर सेंटीमीटर पर एक इकाई ले रहे हैं, इसलिए एक एक सेंटीमीटर के अंतर पर एक एक अंक दिखाई दे रहा है। पहला बिंदु कौन सा है? तो वह है ज़ीरो माइनस चार। दूसरा है टू ज़ीरो। टू ज़ीरो कहाँ होगा? तो वह एक्स अक्ष पर दो ज़ीरो टू ज़ीरो, वो भी दिख रहा है। तीसरा है वन माइनस टू, तो वन और माइनस टू मतलब यहाँ हो गया वन और माइनस टू एक्स और वाई निर्देशांक। और चौथा है चार चार, तो चार एक्स चार वाई निर्देशांक धनात्मक की ओर यानी राइट साइड में ऊपर, तो ये हो गया चार चार। चार बिंदु मिल गए। अब इनको पट्टी से जोड़ देंगे। अगर आपने सही निर्देशांक निकाला है तो निश्चित है यह एक सरल रेखा बनेगी और इस रेखा का जो नाम होगा समीकरण द्वारा होगा। समीकरण है two x minus y equal to four. तो एक समीकरण का हमने आलेख बना दिया। इसी तरह जो दूसरा समीकरण है two x plus y equal to four, उसको भी हम सारणीबद्ध करेंगे और चार बिंदुओं प्राप्त करेंगे। तो आप स्वयं हल करेंगे। X ज़ीरो रखेंगे तो y फोर आएगा, x टू रखेंगे तो y ज़ीरो आएगा, x वन रखेंगे तो y टू आएगा और x फोर रखेंगे तो y माइनस फोर आएगा। तो बिंदु बन गए ज़ीरो चार दो ज़ीरो एक दो चार माइनस चार। अगला स्टेप क्या है? अगला स्टेप है इन बिंदुओं को आलेख पर दर्शाना। तो ज़ीरो चार कहाँ होगा? तो ये रहा ज़ीरो चार वाई अक्ष पर।
उसके बाद टू ज़ीरो एक्स अक्ष पर, वन टू बीच में आ गया दोनों के, वन और टू एक्स एक वाई दो, फिर चार माइनस चार धनात्मक चार और ऋणात्मक चार, यह हो गया चार जीरो चार आलेख में हमने लिख दिया वहाँ पर। इन चारों बिंदुओं को अब क्या करेंगे, स्केल से जोड़ देंगे। यह भी एक सरल रेखा बन गई और इस रेखा का नाम इसके समीकरण द्वारा two x plus y equal to four. अगर हमने सही सही बना लिया तो यहीं पर हमारा हल मिल जाएगा। दोनों रेखाएं कहाँ एक दूसरे को काट रही वो देखो, तो हम देख रहे हैं कि वह टू ज़ीरो पर प्रतिच्छेदित कर रही है, अर्थात इन दो समीकरणों का हल दो ज़ीरो होगा। इसलिए ये दोनों लाइन, दोनों रेखाएं दो ज़ीरो पर प्रतिच्छेदित करती हैं। इस दोनों समीकरण के हल होंगे x y equal to two zero दो ज़ीरो। प्रश्न संग्रह एक दशमलव दो में युगपत समीकरण आलेख विधि से हल कीजिए। यह एक सिंपल सा उदाहरण है। इन दो समीकरण की आप सारणी बनाएंगे, चार चार बिंदु वाली। पहले समीकरण का, उसी तरह दूसरे समीकरण का मान रखते हुए सारणी बनाएंगे। सारणी बनाने के बाद क्या करना है, सभी बिंदुओं को आलेख पर दर्शाना है, एक ही आलेख पर दोनों रेखाओं को। तो पहले हम क्या बना लेंगे, अक्ष, और उचित पैमाना से हम उस पर निर्देशांक बनाएंगे। देख रहे हैं कि छः है बिंदुओं में सारणी में, तो छः कम से कम होना चाहिए x धनात्मक की ओर, तो वो बनाया हमने। दोनों अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर एक इकाई लेकर अब, अब आप बिंदु को निर्देशित स्वयं करेंगे। तो कुछ इस तरह से यह रेखा बनने की संभावना है। आप स्वयं बनाएंगे और चेक करेंगे तो वो दोनों एक दूसरे पर किसी एक बिंदु पर प्रतिच्छेदित करेंगे। वह बिंदु कौन सा होगा उसके निर्देशांकों को देखेंगे और वही इन दोनों समीकरण का हल होगा।
तो बच्चों, आपने देखा आज का लेसन, उसके प्रमुख मुद्दों को ध्यान से बार-बार दोबारा देखकर समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि एक बार देखने पर किसी को भी वो पूरा मुद्दा समझ में नहीं आता। तो जैसे ही हम दो बार तीन बार देखेंगे तो हमें वह समझ में आने लगेगा। और इसके आगे की जानकारी जो होगी बच्चों, वह निश्चित ही हमारे अगले वीडियो में होगी। तो उस वीडियो को देखने के लिए, उसकी सूचना प्राप्त करने के लिए जो नीचे सब्सक्राइब का बटन होता है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन ऑन रखिए, ताकि जैसे ही हमारा लेसन चैनल पर डाला जाएगा आपको वह तुरंत प्राप्त होगा। तो अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.